हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? तो iPhone 12 के रिलेटेड काफ़ी बड़ी एंड काफ़ी गुड न्यूज़ निकल के आई है द इकोनॉमिक टाइम्स के तरफ से। iPhone 12 made in India के रिलेटेड अगर आप लोग को नहीं पता तो आईफोन जो इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चर होते हैं वो एप्पल के मैन्युफैक्चरिंग पार्टनर्स के थ्रू होते हैं। मैन्युफैक्चरिंग पार्टनर्स एग्जैक्टली कौन? तो मैन्युफैक्चरिंग पार्टनर्स मतलब विस्ट्रॉन एंड फॉक्सकॉन। ये जो दो कंपनीज है वो रिस्पॉन्सिबल है आईफोन्स को इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चर करने के लिए। एंड मोस्ट रिसेंटली एप्पल ने जो है विस्ट्रॉन को बंद कर दिया, विस्ट्रॉन के ऊपर जो है वो प्रोबेशन ला दिया। अभी विस्ट्रॉन को क्यों बंद किया वो तो आप लोग को ऑलरेडी पता होगा, लेकिन अगर नहीं पता तो इसका एक आपको ब्रीफ समरी प्रोवाइड कर देता हूँ। विस्ट्रॉन जो है बेसिकली अपने एम्प्लॉयज़ के पास बहुत ज़्यादा काम करवा रहा था, बहुत ज़्यादा ओवर टाइम करवा रहा था, लेकिन एट दी एंड एम्प्लॉयज़ को कोई भी टाइप का कंपनसेशन वगैरह नहीं मिल रहा था। बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयज़ ऐसे थे जो अंडर पेड थे, बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयज़ को सैलरी वगैरह का इशू था, सैलरी वगैरह नहीं मिल रहा था। काफ़ी ज़्यादा ऐसी न्यूज़ निकल के आई थी, रिपोर्ट्स निकल के आई थी कि विस्ट्रॉन जो है वो एम्प्लॉयज़ को प्रॉमिस कर रहा था ओवर टाइम पे कंपनसेशन देने का, एंड एट दी एंड वो भी एम्प्लॉयज़ को नहीं मिला। तो बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयज़ जो थे वो बहुत ज़्यादा नाराज़ थे और एम्प्लॉयज़ ने जो है एट दी एंड अपना पेशेंस खो दिया और वो जो है राइट्स वगैरह पे उतर आए। इसमें नुकसान सारी पार्टीज़ का हुआ, विस्ट्रॉन का भी नुकसान हुआ, एम्प्लॉयज़ का भी नुकसान हुआ, एप्पल का भी नुकसान हुआ। लेकिन एट दी एंड विस्ट्रॉन ने जो है अपनी रॉन्ग डूइंग्स कबूल कर ली कि विस्ट्रॉन के अंदर कुछ ना कुछ गलत हो रहा था, एंड एप्पल ने जो है फाइनली विस्ट्रॉन के ऊपर प्रोबेशन ला दिया। मतलब कोई भी टाइप का मैन्युफैक्चरिंग वगैरह, कोई भी टाइप का बिजनेस एप्पल अब फिलहाल विस्ट्रॉन को प्रोवाइड नहीं करेगा। और विस्ट्रॉन जो था, अगर आपको नहीं पता, iPhone 12 made in India के लिए विस्ट्रॉन एप्पल का मेन मैन्युफैक्चरर था। मतलब स्पेसिफिकली iPhone 12 बनाने के लिए एप्पल के प्लान्स थे कि फर्स्ट शिपमेंट जो था वो विस्ट्रॉन से निकल के मार्केट में जाने वाला था मार्च से पहले। लेकिन क्योंकि अब विस्ट्रॉन बंद है, वहाँ पे कोई भी टाइप का मैन्युफैक्चरिंग वगैरह नहीं हो रहा, तो एप्पल ने जो है असेंबली लाइन विस्ट्रॉन से फॉक्सकॉन की तरफ शिफ्ट कर दी। मतलब अब फॉक्सकॉन जो है iPhone 12 बनाएगा। फॉक्सकॉन जो है, अगर आपको नहीं पता, iPhone 11 and specifically iPhone XR जो है वो एप्पल के लिए मैन्युफैक्चर करता है इंडिया के लिए। अब फॉक्सकॉन के अंदर iPhone 12 के ट्रायल जल्दी स्टार्ट होने वाले हैं एंड द इकोनॉमिक टाइम्स के न्यूज़ के हिसाब से दो महीने के अंदर आप लोगों को iPhone 12 made in India market के अंदर देखने मिल जाएंगे। मतलब रिपोर्ट्स के हिसाब से फर्स्ट शिपमेंट जो है वो दो महीने के अंदर मार्केट के अंदर पहुंच जाएगी। मतलब एज अर्ली एज फेब्रुअरी या तो as late as March, March से पहले आप लोगों को एक्चुअल में iPhone 12 made in India देखने मिल जाएगा, जो कि काफ़ी बड़ी एंड काफ़ी गुड न्यूज़ निकल के आती है। अभी यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि iPhone 12 अब made in India तो हो रहा है, तो इसके ऊपर क्या Price Drop होगा या नहीं होगा? तो ऑफिशियल कोई भी टाइप का न्यूज़ नहीं है, ऑफिशियल कोई भी टाइप का कंफर्मेशन नहीं है कि Price Drop होगा या नहीं होगा। लेकिन अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से अगर मेरा जो पर्सनल ओपिनियन आपको दूँ तो मेरे हिसाब से एप्पल जो है एमआरपी के ऊपर कोई भी टाइप का Price Drop नहीं करेगा। अभी एमआरपी के ऊपर Price Drop नहीं करेगा मतलब क्या?
मतलब जितना मैंने पास्ट में नोटिस किया है iPhone 11 के साथ, जब iPhone 11 भी made in India हुआ था तो कोई भी टाइप का एमआरपी के ऊपर Price Drop नहीं हुआ था। मतलब हम लोग को सेल्स वगैरह में काफ़ी ज़्यादा ऑफर्स वगैरह देखने मिली थी, लेकिन एक्चुअल में ऑफिशियली Price Drop नहीं हुआ था। और एप्पल जो है ऐसा बहुत टाइम पे करता है, मतलब ऑफिशियली अपनी वेबसाइट के ऊपर Price Drop नहीं करेगा, लेकिन काफ़ी सारे ऑफर्स वगैरह ला सकता है। अमेजॉन के सेल वगैरह आपको देखने मिल सकते हैं, फ्लिपकार्ट के सेल में आपको iPhone 12 कम प्राइस पे देखने मिल सकता है, शायद एयरपॉड्स विद iPhone 12 का आपको ऑफर वगैरह देखने मिल सकता है। इस तरह के ऑफर्स एंड डील्स वगैरह आपको शायद देखने मिले जब made in India iPhone 12 आएगा, लेकिन ऑफिशियल एमआरपी के ऊपर मेरे सबसे Price Drop देखने नहीं मिलेगा। शायद मिल भी सकता है, लेकिन ये मेरा ओपिनियन है, लेकिन ऑफिशियल कोई भी टाइप का कंफर्मेशन यहाँ पे नहीं है। तो ये था गाइस आज का वीडियो, ये थी गाइस आज की न्यूज़। उम्मीद करता हूँ आप लोग को जो है वो पसंद आया हो। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना आपको आज का वीडियो कैसा लगा, एंड मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.